नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी और संपन्न रहें। VP COW LOVER चैनल पर आप सभी लोगों का दिल से स्वागत है और VP COW LOVER चैनल की तरफ से आप सभी लोगों के चरणों में नमस्कार। मेरे प्यारे साथियों, आज का टॉपिक है कि हमारी गाय 10 साल पुरानी हो, 5 साल पुरानी हो, कितनी भी साल पुरानी हो, बांझ हो, वो रिपीट हो रही है बार बार, हर 15 दिन पे हीट पे आ रही है, हर सप्ताह हीट पे आ रही है, लेकिन गर्भधारण नहीं कर रही है। हर तरीका हमने अपना लिया, उसे नंदी के द्वारा भी क्रॉस करवाया है, एआई भी करवाई है, हर तरह का हमने सीमन को यूज कर लिया है, लेकिन गाय किसी भी तरीका से गर्भधारण नहीं कर रही है। इस कंडीशन में हमें क्या करना चाहिए? तो आज फिर मैं एक चमत्कार आप लोगों के सामने लेकर आया हूँ, जो करीब करीब हमारी 10 साल पुरानी गाय है। ये आप हमारे जस्ट पीछे देख रहे हैं गाय, ब्लैक कलर की, बड़े बड़े सींगों वाली। ये काफ़ी समय से हीट में नहीं आ रही थी। एआई भी करवाया गया है, बुल से भी करवाई गई है और हर तरह की मेडिसिन भी यूज की गई है। ऐसी बात नहीं इस पर मेडिसिन यूज ना की गई हो। मिनोटास, वेट नॉर्मल, ये बोलस भी करीब करीब 21-21 दिन तक खिलाई गई हैं। हल्दी भी खिलाई गई है, गुड़ भी खिलाई है, हर तरीके का इस पर फार्मूला आजमाया गया, लेकिन ये गाय हीट में आ ही नहीं रही थी। और जब हीट में आती थी तो बार-बार रिपीट हो रही थी, गर्भधारण नहीं कर रही थी। अब ऐसी सिचुएशन में हमने एक और प्रयोग किया है, जो प्रयोग आज हमारा 100% सक्सेसफुल हो चुका है। तो मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि मैंने कौन सी जड़ी बूटी का इस गाय के ऊपर प्रयोग किया गर्भधारण करने के लिए। तो चल, ये है निर्विषी का पौधा, इसको निर्विषी बोलते हैं। ये आयुर्वेद में बहुत ही महत्वपूर्ण जड़ी बूटी है। आती कई बीमारियों में यह दवा काम आती है, जैसे फोड़ा फुंसी निकल आते हैं या किसी भी तरीका की बॉडी के ऊपर गांठ बन जाती है, उसको ठीक करने के लिए इस निर्विषी का प्रयोग किया जाता है। तो मेरे प्यारे साथियों, मैंने इसी निर्विषी का प्रयोग किया है अपनी इस गाय पर। देख लीजिए आप, यह है निर्विषी का पौधा। इसका प्रयोग कैसे किया वो चलिए अभी आपको मैं बताता हूँ। तो आपने ये निर्विषी का पौधा देख लिया अच्छी तरीक़ा से, और आप सभी लोग पहचानते भी होंगे, ऐसा कोई ही घर रेयरली होगा जिस घर में ये पौधा ना लगा हो। मोस्टली लोग एक फुलवारी के तौर पर इस पौधे का प्रयोग करते हैं और गमला में लोग लगा लेते हैं, कुछ बड़े-बड़े बगीचा होते हैं उनमें लगी होती हैं, नर्सरी में लगा लेते हैं, घर के किनारे लगा लेते हैं। हर घर में मोस्टली ही शायद ही 60% घरों में निर्विषी का पौधा होता है। इसका प्रयोग कैसे किया है, मैंने 100 ग्राम निर्विषी के पत्ते लिए, और 50 ग्राम पिसी हुई हल्दी, निर्मिसी के पत्तों को अच्छी तरीक़ा से पीसा और पिसी हुई हल्दी को लिया, 200 ग्राम गुड़ में मिक्स किया। इसको मिक्स करने के बाद में इसके लड्डू बना लिए। लड्डू बनाने के बाद में 15 दिन तक मैंने कंटिन्यूअस इनका प्रयोग किया है इस गाय के ऊपर। और जब प्रयोग करने के बाद में देखा तो ये गाय खुल करके हीट में आई पूरी तरीक़ा से और रमाने लगी। जब रमाने लगी ये गाय, रमाने के बाद में कुछ नहीं, साधारण तरीक़ा से एआई कर दी गई इसकी। और वह एआई करने के बाद में आज ये गाय तीन महीने की प्रेग्नेंट हो चुकी है। यदि आपके पास इस प्रकार की कोई भी गाय होती है जो दो साल पुरानी है, हीट में नहीं आ रही है या हीट में आ रही है, गर्भधारण नहीं कर रही है, चार साल पुरानी है, दस साल पुरानी है, कितनी भी पुरानी गाय हो जो बिल्कुल हीट में नहीं आती, बांझ हो गई, उसकी बच्चादानी सूख गई है, आप ये फार्मूला आजमाइएगा, आपकी गाय हंड्रेड परसेंट गर्भधारण करेगी। और इन केस ऑफ फ्यूचर यदि आपके पशुओं को किसी भी प्रकार की कोई बीमारी होती है, कोई परेशानी होती है, तो हमारा ये नंबर स्क्रीन पर चल रहा है, सत्तानवे साठ इकहत्तर पैंतीस चालीस। आप इस नंबर पर एनी टाइम व्हाट्सएप कर सकते हैं और अपनी पशुओं की समस्या को बता सकते हैं। हम आपके पशुओं की समस्या के अनुसार एक नया वीडियो बना करके आपके लिए प्रोवाइड कराएंगे। उस वीडियो को देख करके और उस वीडियो में बताए गए सॉल्यूशन के द्वारा आपके पशुओं का संपूर्ण समाधान होगा। और फिर मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय राम जी की।